तो नमस्ते दोस्तों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। हमने आपको पिछले वीडियो में भी बताया था कि गेंदे की खेती करते समय हमें किस तरह का नियोजन करना है और हमें किस प्रकार का यहाँ से नियोजन करके उत्पादन ले सकते हैं और नियोजन करते समय हमें किस किस बात पर ध्यान रखना है और कौन सा स्प्रे लेना है, किस टाइम पर लेना है और स्प्रे लेने के बाद ये कब तोड़ना है और market में इसके तोड़ने के बाद कैसे demand रहेंगी, demand रहने के बाद आप कैसा rate ले सकते हैं, हमने आपको बताया था और स्प्रे के बारे में भी बताया था कौन सा लेने वाले। हमने अब जो स्प्रे लिया है, एक हफ्ते पहले स्प्रे लिया था, उसके बारे में हम आपको बताने वाले हैं। ये आर पी वन नाम का ग्रोथ प्रमोटर नाम का इको फ्रेंडली प्रोडक्ट है, जो नंबर वन प्रोडक्ट है और बेस्ट रिजल्ट है इसके। market में भी इसकी अच्छी खासी demand है, लोगों को इसके बारे में बहुत कुछ पता नहीं है। मैं आपको अगले वीडियो में एक दिन आपको बताऊंगा। और हमने साथ में भी इंसेक्टिसाइड यूज़ किया था, जिसका नाम है इंस फ्लेमिंगो नाम का इंसेक्टिसाइड है दोस्तों, जिसके कारण हमारे यहाँ का अल्लियों का प्रादुर्भाव पूरा ख़त्म हो गया है और हमारे यहाँ की अच्छी क्वालिटी है। और जो फंगिसाइड यूज़ किया था उसका नाम है स्टारलेट, उसमें कंटेंट है कार्बेंडिन मैनकोजेब नाम के कंटेंट है दोस्तों। ये स्प्रे यूज़ करके हमारे यहाँ की ये क्वालिटी है और हमने इस क्वालिटी मेंटेन के लिए ये अच्छा खासा नियोजन किया, जो पिछले वीडियो में मैंने बताया था कि डिस्टेंस कैसा रखना है, कौन से क्वालिटी का पौधा लगाना है और कब लगाना है, उसके साथ में क्या यूज़ करना है, पहला स्प्रे कौन सा लेना है, दूसरा स्प्रे कौन सा लेना है, उसके बाद हमें कौन सा खाद भी डालना है, ये हमने आपको पिछले वीडियो में बताया था। अगर आपको इसके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन लगती हो तो हमारे चैनल में जाके गेंदे की फुल खेती ये सर्च करके आप हमारा पिछला वीडियो देख सकते हैं। देखिए दोस्तों, हमारे यहाँ के गेंदे की क्वालिटी कितनी अच्छी मेंटेन है, जिसके कारण हमारे यहाँ market में इसकी अच्छी खासी demand है। हमारा अगर माल market में जाता है, हमारे अगर गेंदे market में जाते हैं, हमारे गेंदों को इतनी demand है कि हमारा माल market में ठहरता ही नहीं, जिसके कारण हमारे यहाँ अच्छा rate मिल जाता है। और हमने ये माल सप्तमी के लिए रेडी किया है। देखिए, ये हमारा बोरा कम से कम 40 किलो का होगा, जिसमें हम माल भर रहे हैं। ये हमने पिछले दिन इसका तोड़ा किया था और अगले दिन यानी सप्तमी के दिन हम ये market में ले जाने के लिए इसका प्रिपरेशन कर रहे हैं। ये भी बोरा कम से कम 40 किलो का है। ये ऑरेंज वाला है और ये येलो वाला है। और इसमें जो कोई भी बीच में ऑरेंज माल होगा वो हम यहाँ से निकाल लेंगे, जिसके कारण हमारे यहाँ माल डैमेज नहीं हो सकता और माल डैमेज न होने के कारण हमारे यहाँ market में अच्छा rate मिलेगा, क्योंकि ऑरेंज को rate अलग रहता है और जो येलो रहता है उसको rate अलग रहता है। market में इस साल मिनिमम 120 से लेकर 150 तक के rate चल रहा है, हंड्रेड रुपीज़ भी rate चल रहा है अगर आपका माल थोड़ा डैमेज होगा। लेकिन हमारे माल की क्वालिटी अच्छी होने के कारण market में हमारे प्रोडक्ट को इतनी demand है कि बताने का कोई नाम ही नहीं। देखिए दोस्तों, हम ये ऑरेंज वाले गेंदे अलग निकाल रहे हैं। अगर आपको भी इस तरह का नियोजन करना है, अगर आपको भी इस तरह का प्रोडक्ट अपने खेती में से प्रोडक्शन करना है इसका, तो हमारे चैनल पे हमने गेंदों के fulo ki kheti kaise करते हैं ये वीडियो भी डाला है। अगर आपकी demand होंगी तो मैं और आपके लिए ऐसे ही वीडियो लेकर आऊँगा। तब तक कि हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिए दोस्तों। Thank you.